हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज हम जानेंगे अगर आपके पास भी है डेल, एचपी, लेनोवो या किसी भी कंपनी का लैपटॉप और उसे आप करना चाहते हैं Shutdown, तो मैं आपको बताऊंगा कि Laptop Ko Shutdown कैसे किया जाता है। आइए जानते हैं। मैं आपको दो तरीके बताऊंगा। सबसे पहला तरीका है आपको अपने कीबोर्ड से यहाँ पे प्रेस करना है ऑल्ट प्लस एफ फोर। तो यहाँ पे मैं इसे करता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑल्ट बटन है। यहाँ पे इस बटन को दबाए रखिए, आपको छोड़ना नहीं है इस बटन को। और यहाँ मिलेगा आपको F four, F one, F two, F three, F four. इसे आप प्रेस करें, यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये वाला ऑप्शन। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा Shutdown, वरना एरो की मदद से आप ऊपर नीचे करेंगे तो यहाँ पे आपको Shutdown मिल जाएगा। तो Shutdown पे आइए और यहाँ पे ओके वाले ऑप्शन पे आके क्लिक कर दीजिए या ओके कर दीजिए, आपका Laptop Shutdown हो जाएगा। अगर इस तरीके का काम नहीं करता है तो आप माउस पैड की मदद से यानी इस कर्सर की मदद से नीचे की तरफ आइए। नीचे की तरफ आने के बाद आपको यहाँ पे इस वाले बटन पे क्लिक करना है। ये बटन आपका यहाँ पर भी हो सकता है। यहाँ पे आपको मिलेगा ये वाला आइकन, पावर का आइकन, इस पे क्लिक करिए। यहाँ पे आपको मिलेगा Shutdown, इस पे क्लिक करिए और ये Shutdown होने लग जाएगा। तो हो सकता है आपका लैपटॉप देर से Shutdown होए और यहाँ पे कुछ लाइट जलती है, ये पूरी तरीके से बंद हो जाएगी और आपका Laptop Shutdown हो जाएगा। तो ये हो चुका है, आप देख सकते हैं लाइट बंद हो गई है सारी। अब आप अपना लैपटॉप बंद कर सकते हैं और रख सकते हैं। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।